फ्रेंड्स, आज यूज़ करते हैं पालक का और सबसे पहले हम कट कर लेते हैं पालक को और इस कटी हुई पालक को हम करते हैं अब बॉयल। कुकर हमने चढ़ा दिया है और उसमें डालते हैं ये पालक। तो पालक जब हम डालते हैं तो उसके अंदर जब बॉयल करना होता है तो बॉयल करने के लिए इसके अंदर हमें ज़्यादा क्वांटिटी में पानी की डालने की ज़रूरत नहीं होती। तो बस आपको हल्का सा पानी डालना है, थोड़ा सा वन फोर्थ ग्लास है वो आप अज्यूम कर सकते हो, बस उतना पानी डालो क्योंकि बाकी पानी है वो जब पालक बॉयल होगी तो उसमें से अपने आप पानी है वो जनरेट हो जाएगा। बस हमने इस कुकर को बंद कर दिया है और अब हम दो तीन सीटी है वो लगने देते हैं। ओपन करके देखते हैं कि भाई हमारी पालक गल गई है कि नहीं। मेनली बस जो डंठल होते हैं उसी की हमें होती है, बाकी तो गल ही जाती है। अब हम इसको निचोड़ लेंगे और निचोड़ने के बाद अब हम लगाएँगे तड़का। तड़के के लिए मैंने लिया है पतीला और उसमें डाला है घी, जीरा, राई और अब ये जो हमने निचोड़ ली थी पालक अच्छे से, इसको हमें करना है फ्राई, ठीक है। बस इसमें हमें हरी मिर्च मैंने साथ में भून दी थी, साथ में डाला नमक और थोड़ी सी लाल मिर्च है वो हम डाल देंगे। आप अपने स्वाद के अकॉर्डिंग है वो डाल सकते हो। बस ये दो चीज़ें हैं वो मैं इसमें डालती हूँ। आप रायता मसाला है वो भी डाल सकते हो पालक का रायता बनाने के लिए। उसके बाद इसको हम ठंडा होने के लिए रख देंगे। अब बच गया ये पानी, ठीक है। तो इस पानी को और थोड़ी सी जो पालक बची हुई थी, पानी बहुत ज़्यादा था तो थोड़ा सा हमने पी लिया और हम इसका लगा देते हैं आटा। आटे के लिए हमने गेहूँ का आटा ले लिया, बेसन ले लिया और उसमें इसको गूँथ दिया। इधर रायता बनाने के लिए मैंने दही जमा दी थी तो ये बहुत अच्छी जमी हुई है। अब जो ये ठंडा हो गया है, जो हमने फ्राई किया था मिक्सचर, उसके अंदर हम ऐड कर देते हैं इस दही को और बस मिक्स करने के बाद हमारा जो रायता है वो प्रिपेयर है। उसके बाद जो आटा हमने गूँथ दिया था, बेसन आटा और जो पालक जो बची हुई थी उस पानी के अंदर, उसका पूरा यूटिलाइज़ करके हम बना देते हैं रोटी। वैसे भी हम पालक की वैसे रोटी बना सकते हैं, उसको कट करके डायरेक्ट गूँथ के वैसे कर सकते हैं या फिर ब्लेंड करके भी कर सकते हैं। लेकिन बॉयल करके करने का फ़ायदा ये है कि जो रोटियां हैं वो फूल जाती हैं अच्छे से और बहुत सॉफ्ट रोटियां हैं वो बनती हैं। मुझे थोड़ी सी आ, हाँ मैं थोड़ी सी ज़्यादा सेकती हूँ रोटियाँ, तो इस तरह से रोटियाँ हैं वो हमने कर ली हैं प्रिपेयर पालक की। तो पानी है वो मैंने कहीं से भी फेंका नहीं है, उसका पूरा यूज़ कर लिया। जो बचा हुआ पानी था वो हमने नींबू डाल के पी भी लिया था क्योंकि आयरन है वो तभी एब्जॉर्ब होता है। उसके बाद हमने छत पे खाया खाना, साथ में से सैलेड और की था।